मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study with Pradeep पे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, Lt grade शिक्षक भर्ती की आप बहुत दिनों से इंतजार कर रहे हैं। आप 2018 से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इसके इंतजार में लगे हुए हैं। 2019 बीता, 20 बीता, 21 बीता, 22 बीता, ठीक है, चार साल 22 बीता नहीं, 22 में आपको नौकरी मिल जाएगी। तीन साल आप इंतजार किए हैं। आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी निकल करके आ रही है कि इंतजार समाप्त होने जा रहा है। क्या है खुशखबरी, इसको भी हम आपको बताएंगे और एक एक करके सारी चीज़ों पर नज़र डालेंगे। आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा देखिएगा, अपने मित्रों को भी शेयर करिएगा और सारी चीज़ों को ध्यान से समझने का प्रयास भी करिएगा, ठीक है। बात करते हैं नोटिस जो जारी हुई, नोटिस पे भी हम आपको ले चलेंगे। उसके पहले आपको बता दें कि Lt grade शिक्षक भर्ती के जो विज्ञापन है, इस विज्ञापन में जब युवा मंच के सारे सदस्य गए थे तो वहाँ पे कहा गया कि विज्ञापन आपका जारी कर दिया जाएगा, आप लोग परेशान ना हो, आप लोग जा कर के तैयारी करें। फिर हुआ क्या कि इसके बाद मैटर शांत हो गया, चुनाव का सीजन आ गया, चुनाव में सब लोग व्यस्त हो गए, तो यहाँ तक कि, कि कोई भी इस पर चर्चा नहीं कर रहा था, सारी राजनीतिक पार्टियां भी एक तरह से शांत हो गई और मुद्दा यहाँ से हट करके inter high school, high school inter, ये सब पे चला गया और गाय सांड इस सब पे ख़त्म हो गया। यानी शिक्षक भर्ती हो या कोई भी भर्ती का मामला सिर्फ चुनावी मुद्दे में थोड़ा बहुत भुनाया गया, लेकिन कोई बहुत ज़्यादा इसका मुद्दा रहा नहीं। एक आज चुनाव चल रहा है, एक और चरण का आपका चुनाव सात तारीख को बाकी है, आठ तारीख को। उसके बाद जैसे ही चुनाव खत्म होगा सात तारीख को, सारे मुद्दे अपने आप समाप्त हो जाएंगे। अब मैटर ये है कि आपका जो चुनावी मुद्दा हो या ना हो, लेकिन शिक्षक भर्ती के बारे में जानकारी तो आपको रखनी चाहिए। अब क्या है मैटर, इसको भी बताएंगे। उसके पहले आपसे फिर एक बार हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए उसके पहले हम यहाँ पर नोटिस दिखाएं आपको। उसके पहले हम बता दें कि चैनल पे जो है आपके लिए जो हमारे बायोलॉजी के मित्र हैं, हमारे चैनल पर सिर्फ बायोलॉजी की क्लास चलाई जा रही है और जो प्राइमरी शिक्षक भर्ती है उसके लिए अलग अलग कई क्लासेस चलाई जा रही हैं जो कि आपके लिए पूर्णतः निःशुल्क है। यह भी बैच आपका निःशुल्क है। हम लोग इसमें तेरह चैप्टर तक पढ़ चुके हैं, ठीक है। टीजीटी, एलटी, जीआईसी सबके लिए पढ़ रहे हैं। एनसीईआरटी की क्लास है और निर्णय बैच में हम लोग एनसीईआरटी की क्लासेस कर रहे हैं। क्लास इलेवेंथ की तेरह चैप्टर पढ़ चुके हैं, यानी क्लास इलेवेंथ में बाईस चैप्टर बायोलॉजी के हैं और इसमें से आधा हम पढ़ चुके हैं, आधा हमारा बाकी हुआ है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक नोटिस आज निकल करके आती है, इस पर भी एक नज़र डाल लेते हैं। यूपी मेन नोटिस आपको हम दिखा रहे हैं अभी, यूपी पीसीएस प्री के उत्तर कुंजी जारी, ठीक है। तो यहाँ पे उससे हमसे ज़्यादा मतलब नहीं, हमको मतलब इससे है। देखिए तेरह तारीख को बहुत पहले ही कहा गया था तेरह मार्च को आपका पेपर होगा। हालांकि उस समय बहुत सारे लोगों ने इसका मजाक उड़ाया था और हमने जो एक्सपेक्टेड एग्जाम डेट बताई थी, हम आपको बीस मार्च बता दिए थे एक्सपेक्टेड एग्जाम डेट। हम वीडियो दिखा देते लेकिन वीडियो का लिंक हम आपको दे देंगे नीचे डिस्क्रिप्शन में। उस वीडियो में हमने कहा कि बीस तारीख के इर्द गिर्द आपका जीआईसी का मेंस होगा। जब ये रिजल्ट आया तभी हमने आपसे बता दिया था। हुआ क्या कि मामला उस समय चूंकि चुनावी मुद्दा था और सब बहुत ऐसे कमेंट आए थे जो कमेंट हम बता भी नहीं सकते थे। और उसके बाद हुआ क्या, अब देखिए बीस छोड़िए तेरह मार्च को आपका पेपर है, आपने पेपर में पढ़ा भी होगा, तेरह मार्च को आपका पेपर, यानी जो हमारा उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग है वो अपने पटरी पे आ गया और काम करना शुरू कर दिया। जैसा कि पिछले दो वर्षों में आपने देखा होगा बहुत अच्छी तरह से काम करने में यूपी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग रहा, लेकिन वहीं पे यूपी ट्रिपल एस सी पूरी तरह से भ्रष्ट रहा है। और एक जो आपका Uppsc एसएसबी है वह भी अपने काम में नियमित समय में टीजीटी का रिजल्ट देना और टीजीटी की नियुक्ति कराना, पीजीटी का रिजल्ट देना, पीजीटी की नियुक्ति कराना एक नियमित समय में किया, जो कि एक अपने आप में काबिल तारीफ काम था। तो उसी तरह से आगे आने वाले दिनों में भी हम चाहते हैं कि सारे हमारे जो बोर्ड हैं वो बोर्ड बहुत अच्छी तरह से काम करें। यहाँ पे एक जिसमें एक प्रमाण के रूप में नजर आ रहा है कि बहुत जल्द ही आपका जीआईसी प्रवक्ता का तेरह तारीख से और इसका एडमिट कार्ड भी जारी कर दिया गया है। इसी के बारे में एक नोटिस निकाली गई लोक सेवा आयोग के द्वारा दो तारीख को, दो मार्च को ये नोटिस निकाली गई थी। आप लोगों ने देखा होगा कि आयोग ने विज्ञापन संख्या इतने के लिए, अब ये सारी चीज़ें आपने देखा कहाँ कहाँ पे पेपर होगा, ये सारी चीज़ें आप जानते हैं। अब हम आ जाते हैं अपने मेन मुद्दे पे। मेन मुद्दा हमारा है एलटी का। एलटी के मेन मुद्दे पर आते हैं तो यहाँ पे बात है कि एलटी की जो vacancy है वो आपकी इसी महीने जारी हो जाएगी, यानी मार्च के लास्ट तक आपकी एलटी की vacancy जारी हो जाएगी। और जो एलटी का पेपर है उसके लिए जुलाई आपकी बहुत पहले से तय तिथि मानी जा रही। जुलाई में कई तिथियां ऐसी हैं जिसने खाली ब्लैंक रखा गया है। आयोग ने उसे रिजर्व तो कर लिया, लेकिन वहाँ पे ये नहीं बताया कि एग्जाम कैलेंडर में ये नहीं बताया कि हम इसी तिथि पे कौन सा पेपर कराने वाले। बहुत ऐसी भर्ती हैं जिसके जगह पे यानी एग्जाम तिथि पे ब्लैंक दिखाया जा रहा है, उस तिथि को रिक्वायर्ड करने के लिए छोड़ा गया है, जिसमें एक तिथि ऐसी है जिस तिथि पे आपका पेपर होने वाला है, वह पेपर किसका होने वाला है, एलटी का। कहने का मतलब यह है कि मार्च के लास्ट तक आपकी vacancy देखने को मिल जाएगी और जैसे ही vacancy आपके सामने आती है तो आप मान लीजिए कि आपके पास अप्रैल, मई, जून, तीन महीने नब्बे दिन बचा है। नब्बे दिन में आपको अपनी तैयारी करना है। जुलाई में आपके पेपर की तिथि निश्चित है, पेपर उसी तिथि पे होगा। तो आपसे हम फिर कहेंगे कि आप अपनी तैयारी में जो हमारे बायोलॉजी के मित्र हैं जल्दी से जुड़ जाएं। नीचे एक नंबर दिया गया व्हाट्सअप नंबर, व्हाट्सअप से जुड़ जाएं। और जो अन्य सब्जेक्ट के हमारे मित्र हैं उनसे हम रिक्वेस्ट करेंगे कि जल्दी से जल्दी अपनी तैयारी को शुरू करें, जिससे नब्बे दिन में अपनी तैयारी को पूरा कर सकें और अपने आने वाले एग्जाम में सिलेक्शन प्राप्त कर सकें। इसी उम्मीद और विश्वास के साथ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपके अंदर थोड़ी सी ऊर्जा का संचार हुआ होगा। जहां आप शिथिल पड़ गए थे, चुनावी मुद्दे में खो गए थे, उस मुद्दे से बाहर निकलिए और जल्द से अपनी तैयारी पा जाइए। चूँकि चुनाव खत्म हो जाएगा, राजनेता अपने अपने घर जाएंगे और जो मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री, मंत्री बनेंगे वो अपने मलाई काटेंगे, ठीक है। लेकिन उसके बावजूद जो आपका कर्मपथ है, आपका कर्मपथ ये नहीं है कि आप किसी के पीछे बैनर लेकर के दौड़ते रहें, बल्कि आप खुद अपने आप में एक बैनर बनिए और अपने परचम को लहराइए, ताकि आने वाली जो पीढ़ी है वो आपका अनुसरण कर सके और कह सके कि हम इस गुरुजी से पढ़े हैं। और एहसान आपका जो ज्ञान आप बांटेंगे, उस ज्ञान के एहसान के तले वो बच्चा ज़िंदगी भर आपको गुरुजी कहता हुआ फिरे। इस तरह को अपने आप को निखारिए और आप इतना कोशिश करिए कि आपके ज्ञान का जो प्रकाश हो हर एक बच्चे तक फैले, आने वाली पीढ़ी प्रकाशवान हो। इस उद्देश्य विश्वास के साथ आप काम करिए। राजनीतिक मुद्दों से दूर रहना ज़्यादा उचित होता है। हालांकि हम प्रदेश के नागरिक हैं, आप सबसे हम लगातार बोल रहे हैं, आज भी बोल रहे हैं, मत देने का आपको अधिकार है, आप मत दीजिए, लेकिन किसी बात पे बात विवाद में फंस करके अपने व्यक्तिगत संबंध को नष्ट मत करें। आप चुनाव में जाइए, मत दीजिए और जो भी सरकार बने उस सरकार का स्वागत करिए।
लेकिन अपनी तैयारी करते रहिए जो आने वाले दिनों में आपके लिए लाभदायक होगा। इसी उद्देश्य विश्वास के साथ कि आपको ये बात अच्छी लगी होगी, आपको थोड़े से ऊर्जा के संचार हुआ होगा, आप अपनी तैयारी में जुट सकते हैं। हम लोग फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।